अब हम सेवन का सेकेंड यूस करेंगे क्वेस्टिन वर्काट प्रब्रमु का सेवन का सेकेंड को सॉल्व करेंगे तो इंट्रिगेशन टी एक्स बाई अंडरूट बन प्लस साइन एक्स सेम हम इसको भी उसी तर तोड़ेंगे तो हो जाएगा टी एक्स बाई यंगे साइन एक्स बाई ट्वफ्फ्फ्फ्फॉ प्लस एक्स एक्स बाई ट्व। प्लस साइन एक्स को आप्स करेंगे तो 2 sin x y 2 into cos x y 2 अभी से हम लिख सकते हैं dx by under root sin x y 2 plus cos x y 2 का whole square square से root remove हो जाएगा तो बचेगा dx by sin x y 2 plus cos x y 2 अभी समें हमें इसका कोई formula नहीं होता है तो इसमें root 2 sin 2 and divide करेंगे इसका formula बनाने के लिए integration dx by root 2 and sin x y 2 into 1 by root 2 से करेंगे plus cos x y 2 into 1 by root 2 root 2 constant है तो हम बाहर निकाल लेंगे तो हो जाएगा 1 by root 2 integration dx by sin x को हम sin x लिख देंगे sorry sin x y 2 को हम sin x y 2 लिख देंगे इन्टू 1 by 4 तो आप चाहें तो इसे sin a plus b के formula पर भी तोर सकते हैं या फिर आप चाहें तो cos a minus b के formula पर भी solve कर सकते हैं तो ज्यादा coefficient है कि आप sin के में ही convert करें sin के साथ cos होता है तो 1 by root 2 का cos में मान होता है cos pi y 4 plus cos x y 2 into sin pi y 4 अब इसे हम लिख सकते हैं 1 by root 2 creation t x by sin x y 2 plus pi y 4 अब साथ 1 by sin को cos 1 में change करेंगे 1 by sin equal हो जाता है cos 1 लिख सकते हैं cos 1 x y 2 plus pi y 4 into t x और हमें पैता है कि cos x का formula होता है integration में 1 by root 2 into log tan x y 2 तो x के जगा पर हम यह पूड़ा एंगल लिखेंगे x y 2 plus pi y 4 यह x के जगा लिखा जागा क्योंकि एंगल लिखाता है एंगल में 2 से डिवाइड किया जाता है तो हम डिवाइड 2 लिख देंगे bracket plus c यहां में इसे solve करेंगे 1 by root 2 into log tan true divide में है तो यह 1 by 2 यानि 2 से into होगा तो क्योंकि देखिए इसके denominator में 1 छुपा हुआ है तो हम solve करके दिखा जाते हैं xy2 plus pi by 4 into 1 उपर चला जागा निमरेटर में तो 1 by 2 plus c हो जाएगा 1 by root 2 into log tan 2 से into करेंगे तो xy4 plus pi by 8 bracket plus c आप चाहें तो यह से 1 by root 2 into log tan pi को आप आप आगे लिखें तो pi by 8 plus xy2 bracket plus c 1 by Kiri आवा rappelle में तो यह से दो लिखें तो 5 अब हम फरकाउट प्रोब्लम का क्वेश्चिन नमब एट सल्व करेंगे फ्रोब्लम क्वेश्चिन है इंटर रूट नमब एट सी नमब एट भी दिनीटर मे भी हमें इसे जैंक और भी दिनीटर में पिनाना झाणग ना है तो ट्रिगेश्टन तैन एक्स तो इसे भी हमें साइन में चैंज करना है तो इसमें हम से इंटू एंड कॉस एक्स से डिवाइट करेंगे तो साइन एक्स इंटू कॉस एक्स अर्रेडी है तो हम इसमें कॉस्च से डिवाइट करेंगे and cos x से into करेंगे into dx integration under root 10x by sin by cos हो जाएका tan x into यहां cos से cos square x into dx cos से cos को into करेंगे and sin by cos का formula and cos square अभी से हम चेंज कर देते हैं 1 by cos square का equal होता है से किस्कार एक्स तो अंडर रूट टैन एक्स और वन ऊपर वन चुपा होगा है तो 1 by cos square x का हो जाएगा into six square x by tan x into dx जो कि रूट के अंडर टैन है तो हमें जेड इक्वल टैन बानना होगा जेड इक्वल टैन अब जेड को एक्स के स्पेक में डेरिवेटिव करना होगा दी एक्स और डी जेड बाई 6 square x put cutting it according to question integration and the and the root 10 X into 6 square x by 10x into dx अब हम यहां मान पुट करेंगे तो हम z equal 10x माने थे तो यहां पुट कर देंगा under root z into 6 square x by z equal 10x था तो हम 10x के equal में z लिख सकते हैं into ds का value हम निकाले थे dz by 6 square x 6 square x से 6 square x divide हो जाएगा and इसका power half है root है and 1 तो कम power है उपड़ है नीचे जादा power है तो कम power आके यहां subtract हो जाएगा तो half 1 में half minus करेंगे तो 2 minus 1 by 2 तो एककोल हो जागा 2 में से 1 जागा 1 by 2 1 में से हाफ को subtract करेंगे तो half हो जाएगा तो 1 by z half into dz आप हाफ के जगा पे root भी लिख सकते है तो dz and 1 by root z का formula होता है 2 into root z plus c हमने z ही कल माना था tan x तो हम यह tan x put कर देंगे plus c answer अब हम workout problem का लास्त एंड question number 9 solve करेंगे question and interrogation sin square theta by 1 plus cos theta ka whole square into d theta यह question theta का इस्पेक्ट में है तो हमें पहले whole square तो ना है इससे हम लिख सकते हैं sin theta का whole square by 1 plus cos theta तो इसका फर्मूला आता 2 into cos square theta by 2 का whole square into d theta integration integration sin theta का यहां formula लिखेंगे sin theta का हो जाएगा 2 into sin theta by 2 क्योंकि angle में 2 से divide करना है यहां जो भी angle हो उसमें 2 से divide करके आप लिखेंगे तो sin theta by 2 into cos theta by 2 bracket whole square यहां यहां square तो लिखेंगे तो into है तो simply 2 का square हो जाएगा 4 into cos square है तो power 4 theta by 2 into d theta 4 से 4 रिमूव हो जाएगा cos square से cos का power 4 रिमूव हो जाएगा तो यहां हम बचेगा sin square theta by 2 by cos square theta by 2 into d theta आप इसके equal में लिख सकते है tan square theta sin by cos equal tan होता है तो square है तो square कर देंगे tan square theta by 2 into d theta tan square theta का कोई formula नहीं होता है इसके से से कमी चेंज करेंगे तो से कमीचेंज करेंगे तो से किसक्वार theta by 2 minus 1 into d theta और इसका सिंप्ली integration होता है से किस्वार theta का हो जाएगा tan theta by 2 into क्योंकि यहां एंगल में 2 से डिवाइड रहता है तो यहां 2 में 2 होगा minus 1 का हो जाएगा theta plus c यह से solve करके लिख सकते हैं 2 into correct करके 2 into tan theta by 2 minus theta plus c यद्मन में 1 c and so बार याद बार याद बाद Almighty